नमस्कार मैं आपके साथ काजलतिवारी और आप देख रहे हैं I4U News एक मेट्रोपॉलिटियन मेजिस्ट्रेट की अदालत ते सोमवार को बिजनसमैन राजकुंद्रा को जमानत दे दी जिन्हें जुलाई में मॉबाइल आप्लिकेशन पर अशलील फिल्मों के कथित निर्मान और प्रकाशन से संबंधित मामले में गिरफतार किया गया था उन्हें कुछ शर्तों के साथ 50,000 रुपे के शौरिटी पर जमानत दी गई थी कुंद्रा ने पिछले हफते एक नई जमानत याचिका दायर की थी जब मामले में मॉम्बाइ पुलिस के सप्लिमेंटरी चार्चीट में उन्हें एक आरोपी के रूप में नामित किया गया था कुंद्रा ने वकील प्रशांद पाटेल के माध्यम से दायर अपनी याचिका में कहा था कि उन्हें बिना किसी निरनायक सबूत के बली का बकरा बनाये जा रहा है और उन्हें रिहा किया जाना चाहिए क्योंकि उनके खिलाफ जाच पूरी हो चुकी है